हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल TK EDUCATION में। आज हम 12 October का current affairs देखने वाले हैं। दोस्तों, ये प्रश्न आपके SSC, railway, UPSC, banking, PSC और अदर एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम में current affairs के क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। आज हम 12 October का current affairs देखेंगे और साथ ही उसके बारे में डिटेल्स भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला देखते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भारतीय अंतरिक्ष संघ इंडियन स्पेस एसोसिएशन का शुभारंभ किया। दूसरा है, केंद्र सरकार ने पोर्ट संचालन की डिजिटल निगरानी के लिए कोलकाता में माई पोर्ट ऐप लॉन्च किया है। इसे पारदर्शिता को बढ़ावा देने और बंदरगाह से संबंधित जानकारी प्रदान करने के लिए लॉन्च किया गया है। तीसरा देखते हैं, तमिलनाडु में कन्याकुमारी जिले की पहाड़ियों में उगाए जाने वाले अनोखे लौंग के मसाले को कन्याकुमारी लौंग के रूप में भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग से सम्मानित किया गया। ये तमिलनाडु के बारे में है तो तमिलनाडु के बारे में जानकारी देखते हैं। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री है एम के स्टालिन। तमिलनाडु के राज्यपाल है आर एन रवि और तमिलनाडु का राज्य नृत्य है भरतनाट्यम। चौथा देखते हैं, 2021 बहुआयामी गरीबी सूचकांक multi dimensional poverty index MPI report UNDP और ऑक्सफोर्ड गरीबी और मानव विकास पहल ओपीएचआई द्वारा संयुक्त रूप से जारी की गई थी। पांचवा देखते हैं, गौतम अडानी के नेतृत्व वाले अदानी समूह ने भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण airport authority of India AAI से जयपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की जिम्मेदारी संभाली है। ये अदानी के बारे में है तो अदानी के बारे में जानकारी देखते हैं। अदानी समूह का मुख्यालय है अहमदाबाद में और अदानी के संस्थापक है गौतम अडानी और अदानी की स्थापना हुई थी 20 जुलाई 1988 में। छठा देखते हैं, अरविंद केजरीवाल ने शुरू किया देश के मेंटर कार्यक्रम। ये दिल्ली में हुआ है तो दिल्ली के बारे में जानकारी देखते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री है अरविंद केजरीवाल और इसके उपराज्यपाल है अनिल बैजल। आठवां देखते हैं, भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के पूर्व अध्यक्ष रजनीश कुमार ने अपना संस्करण the custodian of trust a banker's memoir शीर्षक से जारी किया है। किताब का प्रकाशन पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया ने किया है। नौवां देखते हैं, विश्व फुटबॉल निकाय फीफा ने अंडर 17 महिला विश्व कप भारत 2022 ईभा के आधिकारिक शुभंकर का अनावरण किया है, जो महिला शक्ति का प्रतिनिधित्व करने वाली एक एशियाई शेरनी है। ये फीफा वर्ल्ड कप के बारे में है तो फीफा के बारे में जानकारी देखते हैं। फीफा के अध्यक्ष है जियानी इन्फेंटिनो।
फीफा की स्थापना हुई थी 21 मई 1904 में और फीफा का मुख्यालय है ज्यूरिख, ये है स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट है दसवां प्रश्न, विश्व गठिया दिवस 12 अक्टूबर को मनाया गया। ग्यारहवा देखते हैं, भारतीय रेलवे ने दो लंबी दूरी की मालगाड़ियाँ त्रिशूल और गरुड़ शुरू की है, जो मालगाड़ियों की सामान्य संरचना से दोगुनी या कई गुना लंबी है। ये लंबी ट्रेनें महत्वपूर्ण वर्गों में क्षमता की कमी की समस्या का बहुत प्रभावी समाधान प्रदान करेगी। दोस्तों, आपको करंट अफेयर का वीडियो कैसे लगा प्लीज़ कमेंट्स करके बताइए और ऐसे ही daily current affair के टॉपिक के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि डेली आपको नोटिफिकेशन मिल सके।